हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाले हैं Motorola Edge 30 Ultra के बारे में, यानी कि Motorola Edge X के बारे में, जो कि चाइना के अंदर उस नाम से रिलीज़ किया गया है। तो Edge 30 ultra के बारे में अगर हम बात करें तो जो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह के रेंडर्स हमको यहाँ पे ऑन लिक्स और 91 मोबाइल्स ने रिवील किए हैं कुछ। तो ये जो डिस्प्ले आपको मिलती है 6.67 इंच की full H D plus one forty four hertz की ओलेड पैनल मिलती है। काफ़ी अच्छी डिज़ाइन यहाँ पे आपको यहाँ पे दिख रही है और जो डिस्प्ले है वो अच्छी क्वालिटी भी आपको यहाँ पे मिलती है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है तो फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको इन डिस्प्ले मिल जाता है। अगर हम बात करें चिपसेट के बारे में तो स्नैपड्रैगन 898 के साथ ये फ़ोन आने वाला है। अगर बात करें कैमरा मॉड्यूल्स के बारे में तो यहाँ पे जैसे आप देख रहे हैं इस तरह का कैमरा मॉड्यूल है पीछे के साइड में और यहाँ पे ट्रिपल कैमरा आपको यहाँ पे मिलते हैं विद फ्लैश। तो मेन कैमरा जो है वो 50 मेगापिक्सल का है, वो इसके साथ आता है, 50 मेगापिक्सल सेकेंडरी है और जो थर्ड कैमरा है वो 2 मेगापिक्सल का आपको मिलता है। तो बेसिकली यहाँ पे बात करें तो 60 एमपी का आपको एक फ्रंट कैमरा मिलता है सेल्फीज के लिए। तो सेल्फी कैमरा यहाँ पे 60 मेगापिक्सल का है और उसके बाद अगर बात करते हैं बैटरी के बारे में तो फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल जाती है। पर चार्जिंग स्पीड भी अमेजिंग है, 68 वॉट की चार्जिंग स्पीड आपको यहाँ पे मिलती है। 3.5 पॉइंट फाइव एम हेडफोन जैक नहीं है यहाँ पे। और अगर टेक्निकल डिटेल्स के बारे में जाने तो L P D D R five X RAM आएगी इसके अंदर, U F S three point one और I P fifty two protection के साथ ये लॉन्च होने वाला है। तो स्पेक्स के मामले में काफ़ी अमेजिंग फ़ोन ये लग रहा है और बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाला है। मोटोरोला का ये फ्लैगशिप फ़ोन जो कि इसका नाम है Motorola Edge 30 ultra.